जय हिंद साथियों, हमारे एक और जवान के शहीद होने की सूचना प्राप्त हो रही है। साथियों, हम आपको बता दें कि शहीद जवान बृजेंद्र सिंह गौर के लाल SSB जवान के शहीद होने की सूचना मिल रही है। साथियों, प्राप्त जानकारी के अनुसार बृजेंद्र सिंह असम में तैनात थे, जहां वो बाढ़ पीड़ितों को बचाते समय शहीद हो गए हैं। शहीद जवान बृजेंद्र सिंह SSB जवान सकरार के रहने वाले हैं। साथियों, शहीद जवान बृजेंद्र सिंह का पार्थिव शरीर कल सेना के विशेष वाहन से सड़क मार्ग होते हुए उनके पैतृक गांव लाया जाएगा, जहां कल सुबह यानी कि रविवार के दिन उनका आठ बजे अंतिम संस्कार किया जाएगा। साथियों, उनका अंतिम संस्कार कल सकरार में किया जाएगा, जहां सेना की टुकड़ी भी साथ मौजूद रहेगी और अपने साथी शहीद जवान बृजेंद्र सिंह को सेना सम्मान देगी। वहीं साथियों, शहीद जवान की शहादत की सूचना मिलते ही उनके गांव सकरार और उनके आसपास के क्षेत्र में मातम परस गया है। वहीं परिजनों का रो रो कर बुरा हाल। साथियों, हम आपको बता दें कि शहीद जवान बृजेंद्र सिंह की कल अंतिम यात्रा निकाली जाएगी, जहां शासन प्रशासन के लोग भी साथ में मौजूद रहेंगे और भारी जनसैलाब उमड़ने की भी आशंका बताई जा रही है। वहीं उनके गांव सकरार में ही उनका अंतिम संस्कार पूरे राष्ट्रीय सम्मान के साथ किया जाएगा। वहीं स्थानीय शासन प्रशासन के लोगों ने शहीद जवान बृजेंद्र सिंह को सोशल मीडिया के माध्यम से श्रद्धांजलि अर्पित की है। वहीं उनके इस अदम्य साहस के आगे नमन भी किया है। साथियों, हम आपको बता दें कि शहीद जवान बृजेंद्र सिंह कल बाढ़ पीड़ितों को बचाते समय असम में शहीद हो गए हैं। साथियों, उनका पार्थिव शरीर सेना के विशेष वाहन से उनके गांव कल लाया जाएगा, जहां उनकी अंतिम यात्रा और उनका अंतिम संस्कार पूरे राष्ट्रीय सम्मान के साथ उनके गांव में किया जाएगा। भारत माता के वीर सपूत शहीद जवान बृजेंद्र सिंह जी को मेरा सत सत नमन। भगवान मां भारती के वीर सपूत शहीद जवान बृजेंद्र सिंह जी की आत्मा को शांति प्रदान करे। वहीं उनके वीर परिवार के लिए गहरी संवेदना प्रकट करता हूं और इस दुख की घड़ी को सहन करने की शक्ति प्रदान करें। साथियों, बताया जा रहा है कि शहादत की सूचना मिलते ही गांव और गांव के आसपास के क्षेत्र के लोग भारी संख्या में पहुंच गए हैं। आओ झुककर सलाम करें उनको, आओ झुककर सलाम करें उनको, जिनके हिस्से ये मुकाम आता है, जिनके हिस्से ये मुकाम आता है। कितने खुश नसीब होते हैं वो लोग, कितने खुश नसीब होते हैं वो लोग, जिनका खून वतन के काम आता है, जिनका खून वतन के काम आता है। साथियों, भारत माता के वीर सपूत शहीद जवान बृजेंद्र सिंह को उनकी सेवाओं के लिए मेरा सत सत नमन।